हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल STUDY GYAN पे। तो जैसा कि हम आपको लगातार इंपॉर्टेंस क्वेश्चंस बताते जा रहे हैं Bsc 1st year के लिए, जिसमें हमने आपको फिजिक्स और मैथ्स सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंस क्वेश्चन बता दिए थे। आज हम आपको यहाँ पर केमिस्ट्री के इंपॉर्टेंस क्वेश्चन बताने वाले हैं। तो केमिस्ट्री में जो आपका फर्स्ट पेपर रहता है वो रहता है आपके Inorganic Chemistry यानी अकार्बनिक रसायन। तो सबसे पहले हम Inorganic Chemistry के इंपॉर्टेंस क्वेश्चन बताने वाले हैं। उसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट वीडियो में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री जो आपकी सेकंड पेपर होता है कार्बनिक रसायन, उसके बाद में हम आपको भौतिक रसायन यानी फिजिकल केमिस्ट्री के हम आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता देंगे। आज हम यहाँ पर आपको Inorganic Chemistry के इंपॉर्टेंस क्वेश्चन बताने वाले हैं। तो आप पेशेंस बना के इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिए, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये और ये आपके एग्जाम में आने के बहुत ज़्यादा चांस है। तो आप इसे पूरा जरूर देखिएगा, इस वीडियो को आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाला है ये वीडियो, ठीक है। तो आइए यहाँ पर आज का हम पहला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, जो कि क्या है हमारे यहाँ पर आप देख सकते हैं Inorganic Chemistry का आपका डी ब्रोगली समीकरण, जो कि आपकी फर्स्ट यूनिट का आपका ये टॉपिक है, जो आपकी फर्स्ट यूनिट है। एक बात मैं आपको बता दूं, जो भी स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं आप सब अपनी यूनिवर्सिटी का नाम जरूर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, जिससे हमें पता लगे कौन कौन सी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं। और आप अपनी यूनिवर्सिटी के सिलेबस में इन सब टॉपिकों को एक बार ज़रूर देख लीजिएगा कि ये जो हम आपको यहाँ पर टॉपिक बताने वाले हैं वो आपकी यूनिवर्सिटी में आपके सिलेबस में है या नहीं, ठीक है। क्योंकि हर यूनिवर्सिटी का थोड़ा पैटर्न थोड़ा बहुत यहाँ पर चेंज होता है, लगभग सेम रहता है लेकिन थोड़ा बहुत यहाँ पर चेंज होता है। तो आप यहाँ पर अपनी यूनिवर्सिटी के सिलेबस में यहाँ पर जरूर देख लीजिएगा इन सब टॉपिक्स को, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपकी फर्स्ट यूनिट है आपकी परमाणु संरचना, ठीक है, उसके हम यहाँ पर आपको बताने वाले हैं। तो इसमें आपकी क्या है, जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन डी ब्रोगली समीकरण, जो कि क्या है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके ये डी ब्रोगली समीकरण। इसके आपके यहाँ पर ये पूछता है कि डी ब्रोगली समीकरण को बताइए, ठीक है, इसको आपको प्रूफ करना होता है डी ब्रोगली समीकरण को। साथ में इसके साथ में एक और क्वेश्चन बन सकता है आपकी डी ब्रोगली की जो परिकल्पना रहती है उसका जो सत्यापन रहता है वो भी आपसे यहाँ पर पूछ सकते हैं। तो ये आपके लगभग दो तीन क्वेश्चन इसमें यहाँ पर आपके बन सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन है आपके श्रोडिंजर तरंग समीकरण, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है हर यूनिवर्सिटी के लिए, तो आप इसे भी यहाँ पर जरूर पढ़ के जाइएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन है हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता का सिद्धांत, ठीक है, जो कि काफ़ी ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप इसे मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा, ठीक है। ये लगातार पूछा गया क्वेश्चन है और ये इसका थोड़ा बहुत आपने यहाँ पर ट्वेल्थ में भी पढ़ रखा होगा, ये डी ब्रोगली समीकरण में भी आपने थोड़ी बहुत ट्वेल्थ में पढ़ रखी थी, यहाँ पर हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता सिद्धांत भी आपने ट्वेल्थ में पढ़ रखा हो, लेकिन यहाँ पर थोड़ा अच्छी तरह से यहाँ पर दे रखा है आपके, ठीक है, फर्स्ट ईयर में आपके। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ आपके परमाणुवीय त्रिज्या तथा आयनिक त्रिज्या, इसे भी आप यहाँ पर अच्छी तरह से तैयार कर लीजिएगा। इसमें से कई शॉर्ट टाइप के क्वेश्चंस भी बन जाते हैं आपके, जो आपके शुरुआत में सेक्शन ए पूछा जाता है वन वन मार्क्स के, उसमें भी ये क्वेश्चंस पूछ लिया जाता है, और आपके सेक्शन बी जो आपके लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन है उसमें भी ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो आप इसे अच्छी तरह से यहाँ पर तैयार कर लीजिएगा।
उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके क्वेश्चन नंबर फाइव, तो आप देख सकते हैं अवबाहु नियम, ठीक है। अवबाहु का नियम होता है ये, जो कि इसमें दो आपके पूछ लिए जाते हैं Topics. एक तो होता है आपका हुंड का अधिकतम बहुलता का नियम और एक होता है आपके पाउली का अपवर्जन नियम, ठीक है। तो ये दोनों क्वेश्चन आपके पूछ लिए जाते हैं। अवबाहु नियम के आपके दो प्रकार होते हैं, एक और प्रकार होता है इसका एन प्लस एल का नियम, ठीक है। तो वो भी आपके कभी कभी पूछ लिया जाता है, लेकिन ये दोनों आपके काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं अवबाहु नियम में। ये तो आपका हुंड का अधिकतम बहुलता का नियम और एक आपका पाउली का अपवर्जन नियम, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हर यूनिवर्सिटी में इसे पूछा ही जाता है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके क्वेश्चन नंबर सिक्स, विद्युत ऋणता। ये मैंने आपका टॉपिक का नाम लिखा है, ये आपकी किसी भी प्रकार से इसका क्वेश्चन बन सकता है विद्युत ऋणता का, या आपसे यहाँ पर विद्युत ऋणता का मापन पूछ सकता है कि इसका मापन किस प्रकार किया जाता है विद्युत ऋणता का, या आपके इसके कारक पूछ लेता है। इसके जो कारक होते हैं विद्युत ऋणता के, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, विद्युत ऋणता को प्रभावित करने वाले कारक, जो कि हर साल यहाँ पर पूछा ही जाता है। तो आप इसे अच्छी तरह से यहाँ पर तैयार कर लीजिएगा। इसके साथ में मैं आपको एक और टॉपिक बताने वाला हूँ, वो है आपकी इलेक्ट्रॉन बंधुता। आपने इसका नाम जरूर सुन रखा होगा, इलेक्ट्रॉन बंधुता और विद्युत ऋणता, ये दोनों ही आपके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं। यहाँ पर मैंने विद्युत ऋणता लिखा है, आप यहाँ पर इलेक्ट्रॉन बंधुता को भी जरूर लिख लीजिएगा। ये काफ़ी कभी आपसे इलेक्ट्रॉन बंधुता पूछ लेता है तो कभी आपसे विद्युत ऋणता पूछ लेता है, यानी ये दोनों टॉपिक आपके अल्टरनेट चलते रहते हैं। तो आप यहाँ पर विद्युत ऋणता के साथ यहाँ पर इलेक्ट्रॉन बंधुता को भी यहाँ पर लिख लीजिएगा, क्योंकि उसके इलेक्ट्रॉन बंधुता के भी जो प्रभावित करने वाले कारक है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपके रहते हैं, ठीक है। उसके बाद हमारे यहाँ पर है क्वेश्चन नंबर सेवन, विस्पर सिद्धांत, ठीक है। विस्पर सिद्धांत जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, आप इसे मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा, इसे अच्छी तरह तैयार कर लीजिएगा। बहुत सिंपल इसका डेरिवेशन होता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी इसकी थ्योरी होती है, जो आपको एक ही बारे में यहाँ पर अच्छी तरह से याद हो जाती है। विस्पर सिद्धांत की यहाँ पर विस्पर को हम यहाँ पर हिंदी में पूरा क्या कहते हैं, संयोजकता कोश इलेक्ट्रॉन युग्म प्रतिकर्षण सिद्धांत, ठीक है। आपकी इस नाम से भी पूछ सकता है या आपसे विस्पर सिद्धांत के नाम से भी पूछ सकता है, ठीक है। तो आप यहाँ पर हिंदी वाले नाम को भी यहाँ पर अच्छी तरह से देख लीजिएगा, संयोजकता कोश इलेक्ट्रॉन युग्म प्रतिकर्षण सिद्धांत, इस नाम से भी आपसे यहाँ पर पूछ सकता है, ठीक है। तो आप इसे मोस्ट इंपोर्टेंट लगा लीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपकी ये टॉपिक होता है। उसके बाद यहाँ पर जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे अणुकर्षक सिद्धांत यानी एमओटी, ठीक है। ये अणुकर्षक सिद्धांत होता है आपके एमओटी, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। ये आपसे एमओटी के नाम से भी पूछ सकता है या आपसे यहाँ पर अणुकर्षक सिद्धांत के नाम से भी पूछ सकता है। ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है और आपके लगातार यूनिवर्सिटी में पूछा गया क्वेश्चन है। इसके साथ में अगर यहाँ पर आपके अणुकर्षक सिद्धांत नहीं पूछता है तो यहाँ पर आपसे संयुक्ता बंध सिद्धांत यानी वीबीटी पूछ सकता है, ठीक है। ये दोनों अल्टरनेट आपकी यूनिवर्सिटी एग्जाम में पूछे जाते हैं। यहाँ से आपकी जब पर विद्युत ऋणता यहाँ पर आपकी यूनिट फर्स्ट तक क्वेश्चन थे, यहाँ पर विस्पर सिद्धांत से आपके यहाँ पर यूनिट सेकंड के हम आपको यहाँ पर क्वेश्चन बता रहे हैं, जो आपके यहाँ पर ये भी आपके विस्पर सिद्धांत भी आपकी यूनिट नंबर सेकंड में से था, ठीक है। यहाँ पर जो अणुकर्षक सिद्धांत है वो भी आपकी यूनिट नंबर सेकंड में से, ठीक है। अभी हम आपको यूनिट नंबर सेकंड के क्वेश्चन बता रहे हैं। तो यहाँ पर आपकी जो अणुकर्षक सिद्धांत है और साथ में आपकी जो संयुक्ता बंध सिद्धांत यानी वीबीटी है वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो आप इसे भी इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा।
और यहाँ पे जितने भी हम आपको क्वेश्चन बता रहे हैं वो सारे इंपॉर्टेंट है, लेकिन क्या है जो हम आपको ज़्यादा इंपॉर्टेंट बता रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं, लगातार ही पूछे जा रहे हैं। मेरी बात माने तो आप यहाँ पर सभी जो हम आपको क्वेश्चन बताने वाले, ज़्यादा क्वेश्चन हम आपको यहाँ पर नहीं बताने वाले हैं। आप इसकी अच्छी तरह से यहाँ पर तैयारी कर लीजिए, एक भी क्वेश्चन को आप यहाँ पर मत छोड़िएगा, इन सभी क्वेश्चनों की आप अच्छी तरह से यहाँ पर तैयारी कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, परमाणुवीय कक्षकों का रेखीय संयोजन, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं परमाणुवीय कक्षकों का रेखीय संयोजन, यहाँ हम आपको केवल Topics यहाँ पर बता रहे हैं, किसी भी प्रकार से इन Topics से आपके क्वेश्चंस पूछ सकता है, ठीक है। अलग अलग आपसे बना के यहाँ पर ये Topics पूछ सकता है, इसलिए हमने यहाँ पर आपको केवल क्या है Topics बताया आपको, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं परमाणु कक्षकों का रेखीय संयोजक, या आप इसे यहाँ पर भी देख सकते हैं लसाओ विधि होती है जो कि, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, आपकी इस नाम से भी पूछ सकता है, या आपसे यहाँ पर परमाणु कक्षकों का रेखीय संयोजन इस नाम से भी पूछ सकता है, ठीक है। ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप इसे यहाँ पर अच्छी तरह से यहाँ पर पढ़ के जाइएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर टेंथ है, आप देख सकते हैं यहाँ पर है O two N O N O O plus, ठीक है, का एम ओ टी आरेख बनाइए, ठीक है। वहाँ पर इस प्रकार से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपको जरूरी नहीं केवल यही संरचना दे, आपको कोई सा भी अणु वहाँ पर दे सकता है। यहाँ पर हमने केवल एग्जाम्पल के तौर पे आपके लिए, यहाँ पर आपसे ओ टू भी पूछ सकता है, एन ओ भी पूछ सकता है, एन ओ प्लस भी पूछ सकता है, और भी बहुत सारे रहते हैं, जैसे आपके एच टू हो गया, एच टू प्लस हो गया, और भी बहुत सारे रहते हैं, लेकिन ये जो हम आपको बता रहे हैं काफ़ी ज़्यादा बार पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आप इनकी अच्छी तरह से यहाँ पर प्रैक्टिस कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके क्वेश्चन नंबर इलेवन, इसे भी आप देखिए, S F four C L F three H two O N S three P C L three के संकरण को समझाइए। आपको उनके संकरण यहाँ पर बताना है, इनकी आकृति को, इनकी ज्यामिति जो भी होती है वो सभी आपको यहाँ पर बनानी है, ठीक है। ये भी केवल मैंने आपके एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर कुछ संरचनाएं आपको दी है, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, और भी आपके बहुत सारी पूछी जाती है, ठीक है। और एक बात मैं आपको और बता दूँ, आप जिस भी यूनिवर्सिटी से बिलोंग करते हैं, आप अपनी यूनिवर्सिटी के जो आपके लास्ट फाइव ईयर के आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, यानी जो आपके पाँच साल के, जो पिछले साल के आपके क्वेश्चन पेपर है पाँच साल के, उन्हें आप जरूर पढ़ के यहाँ पर जाइएगा, वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। कई क्वेश्चन आपके रिपीट भी हो जाते हैं और उससे क्या आपकी प्रैक्टिस भी हो जाती है, तो आप उन्हें भी जरूर यहाँ पर पढ़ के जाइएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है आपके फ्रेंकल व शॉटकी दोष, ये आपके क्या थे आपके यूनिट नंबर सेकंड के क्वेश्चन थे। यहाँ से आपके यूनिट नंबर थर्ड के क्वेश्चन स्टार्ट हो चुके हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो जो हमारा पहला क्वेश्चन है यूनिट नंबर थर्ड से, और यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है हमारा फ्रेंकल व शॉटकी दोष। जितने भी आपके दोष होते हैं वहाँ पर क्रिस्टलीय दोष, अक्रिस्टलीय दोष में आपके ये प्रकार आता है आपके फ्रेंकल व कुछ शॉटकी दोष, इसे इसमें अंतर पूछ लेता है आपके, जो कि काफ़ी ज़्यादा बार पूछा जाता है, तो आप इसकी भी अच्छी तरह से यहाँ पर तैयारी कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, आप इसे देख सकते हैं जालक ऊर्जा, ठीक है। जालक ऊर्जा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है, आपके हर साल यहाँ पर पूछी जाती है, तो आप इसे मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा। इसमें से एक क्वेश्चन आपके बनता ही बनता है, ठीक है। तो आप इसे अच्छी तरह से यहाँ पर पढ़ के जाइएगा। जालक ऊर्जा से आपके किसी भी प्रकार से यहाँ पर क्वेश्चन पूछ सकता है। उसके बाद हमारे यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है बोर्न हेबर चक्र व इसके अनुप्रयोग, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आप इसे भी अच्छी तरह से यहाँ पर तैयार करके जाइएगा। बहुत सिंपल टॉपिक है आपका बोर्न हेबर चक्र, आपने इसका थोड़ा बहुत यहाँ पर ट्वेल्थ में भी पढ़ रखा होगा, बिल्कुल आसान होता है यहाँ पर, और इसके अनुप्रयोग को भी आप अच्छी तरह से यहाँ पर पढ़ के जाइएगा, ठीक है। उसके बाद हमारे यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, विलायकन तथा विलायकन ऊर्जा, ठीक है। आपके इस नाम से पूछा जाता है विलायकन तथा विलायकन ऊर्जा, या आपसे इस प्रकार से भी पूछ सकता है जल या जलयोजन ऊर्जा, ठीक है। जलयोजन ऊर्जा से भी आपके बहुत सारा बन सकता है, या आपसे विलायकन ऊर्जा, ठीक है, दोनों एक ही होता है, ठीक है। तो आप इसे भी अच्छी तरह तैयार कर लीजिएगा। और इसके अनुप्रयोग, इसके अनु, इसके अनुप्रयोग भी अलग से होते हैं आपके, जो कि काफ़ी ज़्यादा बार पूछे जाते हैं। विलायकन ऊर्जा के अनुप्रयोग को समझाइए, ठीक है। जो आपके सेक्शन बी और सेक्शन सी यानी जो आपके लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन है उसमें बहुत ज़्यादा आपके यहाँ पर पूछे जाते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है आपके फायंस के नियम, ठीक है। तो फायंस के नियम भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, तो आप इसकी भी यहाँ पर अच्छी तरह से यहाँ पर पढ़ के जाइएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है आपके बैंड सिद्धांत। कौन सा बैंड सिद्धांत है ये आपके, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे भी आप यहाँ पर पढ़ के जाइएगा क्योंकि इससे भी आपके किसी भी प्रकार से यहाँ पर क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। उसके बाद हमारे यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर जो अब आपकी यहाँ पर यूनिट नंबर फोर्थ के क्वेश्चन हम स्टार्ट हो चुके हैं। अभी तक जितने भी बताए थे आपके वो ये यूनिट नंबर थर्ड के क्वेश्चन थे, अब आपके यहाँ पर यूनिट नंबर फोर्थ के क्वेश्चन स्टार्ट हो चुके हैं। आप यहाँ पर अपनी यूनिवर्सिटी में मैंने पहले ही कहा कि आप यहाँ पर चैप्टर्स का नाम जरूर देख लीजिएगा, हो सकता है कि आपके यहाँ पर यूनिट है वो आगे पीछे हो, जैसे अब आपकी जो यूनिट नंबर फोर्थ है एस ब्लॉक, वो हो सकता है आपकी यूनिट नंबर फाइव हो या थर्ड हो, ठीक है। तो आपको केवल यहाँ पर क्वेश्चन यहाँ पर देखने और इन क्वेश्चनों के जो आपके यहाँ पर देख सकते हो जितने भी हम Topics बता रहे हो उसे अपने सिलेबस में जरूर मैच कर लीजिएगा कि ये आपकी जो ये Topics हम बता रहे हो आपके सिलेबस में है या नहीं, ठीक है। क्योंकि हर यूनिवर्सिटी का जैसे मैंने आपको कहा थोड़ा थोड़ा यहाँ पर जो सिलेबस है वो थोड़ा सा अलग होता है, तो आप अपने सिलेबस में यहाँ पर जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमारी जो यूनिट नंबर फोर्थ है एस ब्लॉक, उसके साथ में इसके दो दो तीन तीन पार्ट होते हैं आपके यूनिट नंबर फोर्थ में। एक तो आता है आपके एस ब्लॉक होता है, एक आपके होता है अक्रिय धातु, ठीक है। तो इन दोनों के हम आपको यहाँ पर क्वेश्चन बताने वाले यूनिट नंबर फोर्थ के। पहला है आपके एस ब्लॉक के तत्वों में विकर्ण संबंध, ठीक है, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, इसे भी आप अच्छी तरह से यहाँ पर तैयार कर लीजिएगा। तो इसमें जो विकर्ण संबंध है वो आपके एस ब्लॉक में या तो आपके लिथियम मैग्नीशियम में आपके विकर्ण संबंध पूछ सकता है, या आपके यहाँ पर बेरिलियम और एल्यूमिनियम में विकर्ण संबंध पूछ सकता है, ठीक है। और भी टाइप होते हैं इसमें, तो यहाँ पर इस ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है आपके एस ब्लॉक में आपके तत्वों में विकर्ण संबंध, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि क्या है आपके क्षारीय धातु संकुल, ठीक है, जो कि क्या है आपके क्षारीय धातु संकुल, ये आपकी इस प्रकार से पूछ सकता है एस ब्लॉक के संकुलन प्रवृत्ति को यहाँ पर समझाइए। तो दोनों टाइप के आपके यहाँ पर क्वेश्चन पूछ सकता है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, इसे भी आप ध्यान से देखिए। यहाँ पर है आपके एस ब्लॉक तत्वों का जैव तंत्र में कार्य, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसे मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा, हर साल इसमें से क्वेश्चन आपके बनता ही बनता है। ये आपके इस प्रकार से भी पूछ सकता है एस ब्लॉक के दैनिक जीवन में कार्य बताइए, या एस ब्लॉक तत्वों का जैविक तंत्र में कार्य बताइए, ठीक है। तो दोनों या तीनों टाइप के आपके यहाँ पर क्वेश्चन बन सकते हैं, इसे आप मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा, बिल्कुल आसान इसका जो थ्योरी है आपको एक बारी में यहाँ पर याद हो जाएगी।
उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप इसे देखिए, जो अब मैंने आपको कहा यूनिट नंबर फोर्थ में भी आपके कई पार्ट होते हैं, जिसमें सेकंड पार्ट है आपका अक्रिय धातु का, ठीक है। उसमें आपके आता है जीनोन, ठीक है। जो जीनोन टॉपिक है आपके, आप सबको पता है अक्रिय धातु में आती है आपके जीनोन। तो इसके जो आपके Topics है आपके, एक तो होता है आपके जीनोन के फ्लोराइड, इसमें कई रहती है जीनोन के फ्लोराइड को बनाने की विधियाँ बताइए, इसके रासायनिक गुण बताइए, ठीक है। इसमें आपकी या तो आपसे इस प्रकार से पूछ सकते हैं ऑक्सी फ्लोराइड, ये सब अलग अलग टॉपिक है आपके, ठीक है। लेकिन ये जीनोन के भाग होते हैं, या तो आपसे जीनोन के फ्लोराइड पूछ लेगा, या आपके जीनोन के ऑक्सी फ्लोराइड पूछ लेगा, या आपसे जीनोन के ऑक्साइड पूछ लेगा, या आपके यहाँ पर जीनोन के मोनो ऑक्सी टेट्रा फ्लोराइड, ठीक है। तो इस टाइप के आपके यहाँ पर क्वेश्चंस बन सकते हैं। ये सब अलग अलग ही टॉपिक है आपके यहाँ पर देख सकते हैं आपके, ये सब अलग अलग टॉपिक है आपके। या तो आपसे ऑक्सी फ्लोराइड के बनाने की विधियाँ पूछ लेगा, या आपसे ऑक्साइड के बनाने की विधियाँ, इसके रासायनिक गुण पूछ लेगा। तो किसी भी प्रकार से आपके यहाँ पर ये क्वेश्चंस बन सकते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। इनमें से आपके एक तो आते ही आते हैं हर यूनिवर्सिटी एग्जाम में, ठीक है। तो आप इन चारों को अच्छी तरह से यहाँ पर तैयार कर लीजिएगा। आप यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 22 देख सकते हैं, ये आपके अब यहाँ पर यूनिट नंबर फाइव तो के आपके क्वेश्चन स्टार्ट हो चुके हैं। अभी हमने आपको यूनिट नंबर फोर्थ में बताया था एस ब्लॉक और अक्रिय धातु के। अब आपके जो यूनिट नंबर फाइव थे वो आपके है पी ब्लॉक के तत्व, ठीक है। ये आपके पी ब्लॉक के तत्व आगे पीछे हो सकती है, आपकी यूनिट लगभग ये आपके सेम ही रहता है, ठीक है। इसलिए मैंने आपको कहा एक बार आप सिलेबस यहाँ पर जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर आपका क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22 यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो कि क्या है बोराजिन, ठीक है। बोराजिन के आपके यहाँ पर क्वेश्चन पूछ सकता है, ये आपसे अकार्बनिक बेंजीन, ठीक है, दोनों नाम से आपके यहाँ पर क्वेश्चन बन सकता है। इसमें ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके फुलरिन क्या है, ठीक है, इसके गुण तथा उपयोग दीजिए, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप इसकी अच्छी तरह से यहाँ पर पढ़ लीजिएगा फुलरिन के बारे में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है आपके, यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो कि क्या है डाईबोरोन, ठीक है। आपने इसका पहले भी नाम सुन रखा होगा डाईबोरेन, तथा यहाँ पर आप देखते हैं इस नाम से भी आपसे पूछ सकते हैं तीन कार्बन और दो इलेक्ट्रॉन बंध, क्योंकि यहाँ पर आपके जो तीन कार्बन और दो इलेक्ट्रॉन के मध्य बंध पूछता है, ठीक है। तो आप क्या अगर इस नाम से भी आ जाता है तो आप यहाँ पर कंफ्यूज मत होइएगा, वो आपके डाईबोरोन ही होता है, ठीक है। तो दोनों टाइप के आपके यहाँ पर क्वेश्चन बन सकते हैं, यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, तो आप इसे भी इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा, ठीक है, डाईबोरोन को। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं आप अंतर हेलोजन योगी, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे भी आप आज यहाँ पर अच्छी तरह से यहाँ पर पढ़ के जाइएगा, ठीक है। बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, सिलिकेट से आप क्या समझते हैं, ठीक है। ये आपके किसी भी प्रकार से आपके क्वेश्चन पूछ सकते हैं। सिलिकेट जो आपका टॉपिक है इसे भी आप अच्छी तरह से यहाँ पर पढ़ के चल जाएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपके होता है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पॉलीहेलाइड। तो आपकी पॉलीहेलाइड Topics में से भी आपके किसी भी प्रकार से यहाँ पर क्वेश्चन पूछ सकता है। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट टॉपिक और लास्ट हमारा आज का क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28 कार्बाइड, ठीक है। और कार्बाइड और पॉलीहेलाइड इन दोनों में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके रहते हैं, इनमें से भी आपके हर साल यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप इसे भी अच्छी तरह से यहाँ पर तैयार कर लीजिएगा। तो इस प्रकार जितने भी आज हमने आपको यहाँ पर क्वेश्चन बताए हैं, 28 हमने आपको यहाँ पर क्वेश्चन बताए, बीच में एक दो क्वेश्चन हमने आपको और ऐड करके बोल के बता दिए थे, ठीक है, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। इन्हें आप सभी क्वेश्चनों को अच्छी तरह से यहाँ पर तैयार करके जाइएगा, इनमें से आपके कई यूनिवर्सिटी में पूछे गए क्वेश्चन है और इस और कई क्वेश्चन ऐसे जो आने के आपके चांस है, ठीक है। तो इन्हें आप अच्छी तरह से यहाँ पर तैयार करके जाइएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं। एक भी क्वेश्चन को आप यहाँ पर छोड़िएगा मत, सभी क्वेश्चन को अच्छी तरह से यहाँ पर तैयार करके जाइएगा, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए यहाँ पर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री जो आपका सेकंड पेपर रहता है कार्बनिक रसायन, उसके भी इंपॉर्टेंट हम आपको क्वेश्चंस बताने वाले हैं, काफ़ी रिएक्शंस बताने वाले, और भी आपके थ्योरी वाले भी होते हैं आपके जो कार्बनिक रसायन में, उन सभी को हम यहाँ पर आपके लिए बताने वाले हैं, ठीक है। तो आप हमारे साथ यहाँ पर नेक्स्ट वीडियो में बने रहिएगा। अगर आपने अगर फिजिक्स और मैथ्स के भी आप इंपॉर्टेंस क्वेश्चन देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, उसे भी आप जाके विजिट कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा अच्छे हमने यहाँ पर इंपॉर्टेंस क्वेश्चन बताए हैं हमने आपको, तो उसे भी आप यहाँ पर जरूर देखिएगा, ठीक है। और आप किस यूनिवर्सिटी से बिलोंग करते हैं आप जरूर कमेंट करके जरूर बताइएगा, और आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके जो बताइए, और इस सेशन को लाइक करना ना भूलें, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।